जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जा सके। नोटिफिकेशन नहीं भी जाता है तो आप हमारा Telegram ज्वाइन कर लीजिएगा, Telegram का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, और आप हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, जहां से आपको इन सब के मॉक टेस्ट लगातार जो अपडेट किए जा रहे हैं वो आपको मिल सके। तो चलिए सबसे बड़ी अपडेट के साथ चलते हैं। यहाँ पे देखेंगे कि बीपीएससी टीआरई 4 को लेकर क्या अपडेट आया है। जी हाँ, बीपीएससी टीआरई 4 को लेकर अपडेट आया है कि ये परीक्षा आपका अगस्त में होगा। जी हाँ, अब ध्यान से सुन लीजिएगा, यहाँ पे जो भी आपके डाउट है इस वीडियो क्लिप के बाद हम आपको देने जा रहे हैं।
तो ये सेकेंड ईयर वाला तुम लोग का रिजल्ट एग्जाम कब होने वाला है? मई में ना? हाँ, तो एग्जाम होगा अगस्त में, चौथा राउंड भी होगा, ठीक है? नहीं, मार्च में भी हो रहा है और अगस्त में भी होगा, ठीक है? उसमें भी एक आध लाख टीचर की बहाली होगी, चिंता ना करो।
तो इस वीडियो क्लिप में आपने देखा के के पाठक सर ने यहाँ पे एक बात कही। क्या बात कही है? तो इन्होंने कहा है कि, अ, जो वैकेंसी है टीआरई थर्ड को लेकर, यानी कि जो टीआरई थर्ड का वैकेंसी आने वाला है शिक्षक बहाली को लेकर, वो मार्च में
ठीक है? नहीं, मार्च में भी हो रहा है और
ही होगा, ये तय है, उन्होंने मोहर लगा दी है भाई, सीधी सी बात है। और आपको बता दें कि तीसरे फेज की बहाली यहाँ पे होगी और चौथे फेज की बहाली अगस्त में होगी।
है और अगस्त में भी होगा, ठीक है? उसमें भी एक आध लाख टीचर की बहाली होगी, चिंता ना।
और ये इन्होंने कहा है कि 1 लाख से ज्यादा पदों पर भर्ती निकलेगी टीआरई 4 में। अगस्त में यहाँ पर लगभग, अ, कहा है कि 1 लाख के आसपास सीट होगी, लेकिन टीआरई थर्ड में इन्होंने कहा है कि 65,000 के आसपास की बहालियां होगी, जैसा कि अपडेट आप लोगों को लगातार मिल भी रहा है। और ये 65,000 की बहालियों के ऊपर चर्चा करने से पहले उन छात्रों के, अ, अपील को भी हम लोग देखेंगे जो छात्र अपील लगातार कर रहे हैं। अब देखिए टीआरई थर्ड में यहाँ पर जो है कौन-कौन से छात्र एलिजिबल होंगे, तो वो छात्र एलिजिबल होंगे जिन्होंने, अ, अपना टीईटी एग्जाम दे रखा है, चाहे वो एसटीईटी हो या सीटेट का एग्जाम हो। पहली चीज इनका क्लियर होना चाहिए। अपीयरिंग वालों के ऊपर इन्होंने कुछ बोला नहीं है अभी तक, और जब ये नोटिफिकेशन आएगा तो उसके बाद चर्चा होगी यहाँ पे। और यहाँ पे छात्रों की मांग है कि जो भी टीईटी या एसटीईटी वाले छात्र अपीयरिंग वाले हैं उनको मौका दिया जाए, या फिर वैसे छात्र जिन्होंने बीएड या डीएलएड अभी उनके जो है लास्ट सेमेस्टर में है वो भी अपीयरिंग में है, उनको मौका दिया जाए, पहली चीज। दूसरी मांग सबसे बड़ी ज्यादा है यहाँ पे डोमिसाइल को लेकर। जी हाँ, यहाँ पे छात्र मांग कर रहे हैं कि अगर ये बिहार की वैकेंसीज हैं तो बिहार में डोमिसाइल रूल जो अभी लगने वाला है उसको लगाइए, जो आप लोगों ने पिछली बहालियों में नहीं लगाया। मतलब कि बिहार के छात्रों को यहाँ पे जो है 90% चांस मिले, अदर स्टेट को 10% का चांस मिले, जैसा कि हर एक राज्य का रूल्स रेगुलेशन कहता है। तो ये छात्रों की मांग है दूसरी। मतलब पहला कि अपीयरिंग वाले सभी छात्रों को मौका दिया जाए, चाहे ताकि वो टीआरई थर्ड में पार्टिसिपेट कर पाए, और टीआरई थर्ड के अलावा अगर वो यहाँ पे मांग कर रहे हैं, अ, इस अपीयरिंग के अलावा अगर मांग कर रहे हैं तो डोमिसाइल रूल को लाने की बात कर रहे हैं।
फिलहाल मैं आपको बता दूं कि ये दोनों मांगों के ऊपर सरकार सोचेगी, विचारेगी, तो उसके बाद ही कुछ फैसले आएगी। ये मांग आपकी हमने रख दी यहाँ पे। तीसरा सबसे बड़ा अपडेट है कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर सब कुछ क्लियर है, फिर भी छात्र बहुत सारे ऐसे हैं जिनका ग्रुप बना हुआ है, वो इस चीज को लेकर कोर्ट जाने की बात कर रहे हैं, यानी कि ये मामला कोर्ट में भी जा सकता है। जी हाँ, तो जितने भी लोग इस मामले को कोर्ट में लेके जाएंगे सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर, तो उसके बाद जो भी फैसला आएगा और जो भी फैसला सुनाया जाएगा ये यहाँ पर सरकार को और आयोग को माननी पड़ेगी। तो फिलहाल अभी आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो है बीसी बीसी डिपार्टमेंट का दिया गया है, लगभग सात सौ उनतीस लोगों का सिलेक्शन हुआ है यहाँ पे, है ना। और इसके बाद जब यहाँ पे टीआरई फोर की चर्चा हुई, जब यहाँ पे टीआरई फोर की बातें हुई, तो टीआरई फोर में आप लोगों का लगभग एक लाख वैकेंसी आने वाला है। अब ये एक लाख वैकेंसी में एलिजिबिलिटी किसकी किसकी होगी, तो वैसे छात्र जो कि इस बार बीएड या डीएलएड कंप्लीट कर चुके रहेंगे, उसके अलावा फिर उनको जो है जून जुलाई वाला जो है टीईटी देना होगा, जैसे कि अभी जनवरी में हुआ है, तो उसी तरह आपके साल में तो दो ही बार होता है। लेकिन जो छात्र अभी टीईटी देकर पास कर जाएंगे, है ना, वो छात्र यहाँ पे जो है अलाउड हो जाएंगे अप्लाई करने के लिए अगस्त वाला एग्जाम, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। तो सीटेट का एग्जाम है आपका, इसको क्लियर करना है अगर आप वन टू एट के लिए आवेदन करते हैं तो। वहीं पे अगर आपने 2024 एस टी एग्जाम होगा जो, उसमें अगर आप पास कर जाते हैं तो आपको अलाउ करेगा लोग यहाँ से नाइन टू ट्वेल्व तक की क्लास के लिए शिक्षक बनने के लिए। तो ये एक छोटा सा अपडेट है दोस्तों, ठीक है। इसका विज्ञापन जो है टीआरई फोर का जो है लगभग आपको जुलाई में निकाल दिया जाएगा। और चूंकि देखिए के के पाठक सर आज जो है ना किशनगंज निरीक्षण के दौरे पे थे, तो उन्होंने पत्रकार से जो भी बातचीत हुई उन्होंने ये बातें कही है। और सबसे पहले तो आपका जो है मार्च में परीक्षा होने जा रहा है, और ये अपडेट जो है आप लोगों को टीआरई थर्ड का इन्होंने कहा है कि इसमें जो जो लोग एलिजिबल थे वो अलाउ हैं यहाँ पे अप्लाई करेंगे। अब इसमें देखने योग्य बातें यही होंगी कि जो भी छात्रों की मांग है कि अपियरिंग वालों को अलाउ किया जाए, डोमिसाइल लाया जाए, इन सभी चीज़ों मुद्दों पे बात होती ही या नहीं होती है, ये देखने योग्य बातें होंगी। फिलहाल जो भी अपडेट आएगा हम आप तक साझा करते रहेंगे, और अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।